चलिए आज हम बनाते हैं एक परफेक्ट कंट्री और उसकी गवर्नमेंट। परफेक्ट कंट्री और गवर्नमेंट बनाने के लिए हमें चाहिए एक मिक्सर और कुछ चीज़ें, एक कानून जो अंधा है, कुछ POLITICAL PARTIES जो एक दूसरे के धर्म को बड़ा समझती है, कुछ सिविल सर्वेंट्स जो सिर्फ अपनी जॉब सिक्योरिटी के बारे में ही सोचते हैं, और उसके बाद कुछ आम जनता जो सिर्फ कहने पे विश्वास करती है, करने पे नहीं। ये सब के बाद नमक मिर्च मसाला तो चाहिए एक देश को पूरा बनने के लिए, तो थोड़े से न्यूज़ चैनल्स। अब इनको हम करते हैं मिक्स। और सब कुछ मिलाने के बाद अब हम देखेंगे हमारा गवर्नमेंट कैसा बना। गवर्नमेंट। Thank you अपना प्रेशियस टाइम निकाल के इस एपिसोड को देखने के लिए। मैं हूं mister Roy from the mister Roy show, जहां मैं शेयर करता हूं अपना ओपिनियन ऑन those topic जो आप लोगों को बहुत पसंद है। ऑन this episode मैं शेयर करने वाला हूं अपना ओपिनियन ऑन फ्यू टॉपिक्स जैसे कि government, political parties and citizens of the nation. मैंने इन टॉपिक्स को इसलिए चूज किया क्योंकि इस एपिसोड के प्रिपरेशन से पहले मेरा भी अपना कोई पॉलिटिकल स्ट्रॉन्ग ओपिनियन नहीं था। जो भी मैंने टीवी, इंटरनेट या फिर बुक्स में पढ़ा या फिर देखा, उसी की बेसिस पे मैं POLITICAL PARTIES और गवर्नमेंट को जज करता था। ऐसा कई लोगों के साथ होता है क्योंकि हम लोग विजुअल एग्जाम्पल्स पर बहुत रिलाई करते हैं। तो इस एपिसोड में मैंने सोचा कि आपके साथ एक simplified version शेयर करूं कि एक नेशन और उसमें रहने वाले लोग कैसे उस कंट्री को मिलकर चलाते हैं, उस तरह नहीं जैसा आपने वीडियो के बिगिनिंग में देखा था। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि गवर्नमेंट क्या होता है। किसी भी कंट्री का गवर्नमेंट उस कंट्री को चलाने में सबसे मेजर रोल प्ले करता है। जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ India को जी ओ आई के नाम से भी जाना जाता है। ये एक यूनियन है जिसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India ने लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी का राइट मिलता है of twenty-eight states and eight union territories के ऊपर। तो गवर्नमेंट के तीन मेजर डिविजन्स को समझते हैं। सबसे पहला लेजिस्लेटिव। समझिए कि हर पॉलिटिशियन एक बड़े ऑफिस को आंसर करती है। तो इस लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट में सबसे बड़ा ऑफिस होता है पार्लियामेंट, उसके बाद राज्यसभा, लोकसभा और लास्ट संसद भवन। अब बात करते हैं एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट के बारे में। एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट समझ लीजिए लेजिस्लेटिव का ही एक ब्रांच है। इस डिपार्टमेंट में स्टेट गवर्नमेंट को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती है कि कोई भी लॉ जो पास करी गई है गवर्नमेंट की तरफ से उसे अपने स्टेट में किस तरह इम्प्लीमेंट करे। इस डिवीजन के सबसे बड़े हेड ऑफिस होते हैं cabinet and central secretariat and the final division of government judiciary. इस डिवीजन को हम में से बहुत लोगों ने बॉलीवुड की फिल्मों में देखा है, कोर्ट्स। तो इस डिवीजन ऑफ गवर्नमेंट में लॉज को एक्सप्लेन और इम्प्लीमेंट करते हैं ऑन लीगल केसेस। इस डिपार्टमेंट का हेड ऑफिस होता है सुप्रीम कोर्ट। अब जबकि हमने समझ लिया कि गवर्नमेंट क्या होता है, गवर्नमेंट के तीन मेजर डिविजन्स क्या क्या और किस तरह काम करते हैं, बात करते हैं POLITICAL PARTIES के बारे में। ये क्या होती है और ये किस तरह देश को चलने में या फिर चलाने में मदद करती है। POLITICAL PARTIES एक ग्रुप होती है लाइक माइंडेड पीपल्स, जहां पर लोग एक सेम आइडियोलॉजी शेयर करते हैं या फिर उनकी पॉलिटिकल पोजीशन एक होती है। ये पॉलिटिकल पार्टी अलायंस में इलेक्शन कॉन्टेस्ट लड़ती है ताकि अगर वो जीते तो वो गवर्नमेंट के साथ मिलकर अपने फिलोसॉफीज और आइडियोलॉजी को देश की भलाई के लिए इम्प्लीमेंट कर सकें। वैसे तो India में टोटल आठ नेशनल रिकॉग्नाइज्ड पार्टी है और बावन रिकॉग्नाइज्ड स्टेट पार्टीज हैं और कई अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टीज भी हैं। अगर आपको इन पार्टीज के बारे में जानना है तो मैं इनके डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चलिए अब हमने गवर्नमेंट और पॉलिटिकल पार्टी के बारे में समझ लिया। अब बात करते हैं सिटीजन्स ऑफ the nation, आम आदमी के बारे में। आम आदमी किस तरह कंट्रीब्यूट करता है उस कंट्री को चलने में। आम आदमी की तरफ से देश को चलने के लिए कंट्रीब्यूशन होता है इन फॉर्म ऑफ टैक्स। ये टैक्स जो आम आदमी पे करती है ये गवर्नमेंट वर्कर्स की सैलरी होती है और ये टैक्स पब्लिक सर्विसेज और पब्लिक बेनिफिट के लिए कई प्रोजेक्ट्स में यूज की जाती है, जैसे कि रोड्स, पब्लिक पार्क्स और बहुत सारी चीजें। तो किसी भी कंट्री को अगर हार्मनी में आगे बढ़ना है तो उस कंट्री में रहने वाले हर इंडिविजुअल को अपना रोल सही तरीके से निभाना चाहिए। आम आदमी से लेकर civil service, private corporation, government office और गवर्नमेंट, अगर सारे लोग मिलकर काम करें तो कंट्री बहुत ही स्ट्रांग होती है। I know आपको बेसिक आइडिया तो हो गया होगा कि कंट्री और कंट्री के गवर्नमेंट किस तरह काम करती है। याद रखिएगा ये टॉपिक्स जो हमने इस एपिसोड में डिस्कस की है ये बहुत ही वास्ट है। अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में और अच्छी तरह से समझना है तो आपको एक्सपर्ट्स की राय लेनी होगी कि किस तरह गवर्नमेंट और देश चलता है। I hope आपको ये सिंप्लीफाइड एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने दोस्तों के साथ इस एपिसोड को फेसबुक या ट्विटर में शेयर कीजिए ताकि वो आपकी तरह अपने पॉलिटिकल ओपिनियन इस एपिसोड के कमेंट बॉक्स में शेयर कर सके। And finally I want to thank all of my viewers, जिनमें इंक्लूड करते हैं मेरी फैमिली, मेरे स्कूल फ्रेंड्स, मेरे कॉलेज के दोस्त, मेरे ऑफिस के कॉलीग्स और स्पोर्ट क्लब्स के मेंबर ने मेरे प्रीवियस वीडियो में बहुत ही सपोर्ट किया। अब मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई है कि मैं किसी भी एपिसोड में एक मीनिंगफुल कंटेंट आप लोगों के लिए प्रेजेंट करूं। आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। देखते रहिएगा mrroy show. मिलता हूं मैं आपसे एक नए एपिसोड में।